दोस्तों, देश में आरक्षण यानी रिजर्वेशन का मुद्दा सालों से चला आ रहा है। आरक्षण के लिए जगह जगह आंदोलन हो रहे हैं, लेकिन बहुत से लोग अभी भी इसके बारे में बिल्कुल अनजान है। तो आज की वीडियो में यही बताने वाला हूं कि आरक्षण क्या है और कौन से वर्ग को कितना परसेंट आरक्षण मिला हुआ है और भारत में इसको लागू क्यों किया गया। तो इसकी जो भी बेसिक जानकारी है वह मैं पूरी डिटेल के साथ बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। कैसे हुई आरक्षण की शुरुआत? दोस्तों, आज़ादी के पहले प्रेसिडेंसी रीजन और रियासतों के एक बड़े हिस्से में पिछड़े वर्ग यानी बीसी के लिए आरक्षण की शुरुआत हुई थी। महाराष्ट्र में कोल्हापुर के महाराजा छत्रपति शाहू जी महाराज ने 1901 में पिछड़े वर्ग से गरीबी दूर करने और राज्य प्रशासन में उन्हें उनकी हिस्सेदारी यानी नौकरी देने के लिए आरक्षण शुरू किया था। ये भारत में दलित वर्गों के कल्याण के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने वाला पहला सरकारी आदेश था। 1908 में अंग्रेजों ने प्रशासन में हिस्सेदारी के लिए आरक्षण शुरू किया था। 1921 में मद्रास प्रेसिडेंसी ने सरकारी आदेश जारी किया जिसमें गैर ब्राह्मणों के लिए चवालीस फीसदी, ब्राह्मण, मुसलमान, भारतीय, एंग्लो ईसाई के लिए सोलह सोलह फीसदी और अनुसूचित जातियों के लिए आठ फीसदी आरक्षण दिया गया। 1935 में भारत सरकार अधिनियम 1935 में सरकारी आरक्षण को सुनिश्चित किया गया। 1942 में बाबा साहब अंबेडकर ने सरकारी सेवाओं और शिक्षाओं के क्षेत्र में अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण की मांग उठाई। क्या था आरक्षण का उद्देश्य और मॉडल? आरक्षण का उद्देश्य केंद्र और राज्य में सरकारी नौकरियों, कल्याणकारी योजनाओं, चुनाव और शिक्षा के क्षेत्र में हर वर्ग की हिस्सेदारी सुनिश्चित करने के लिए की गई, जिससे समाज के हर वर्ग को आगे आने का मौका मिले। सवाल उठा कि आरक्षण किसे मिले, इसके लिए पिछड़े वर्गों को तीन कैटेगरी, अनुसूचित जाति एससी, अनुसूचित जनजाति एसटी और अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी में बांटा गया। केंद्र के द्वारा दिया गया आरक्षण अनुसूचित जाति यानी एससी को 15 परसेंट, अनुसूचित जनजाति यानी एसटी को 7.5 परसेंट, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी को 27 परसेंट, कुल आरक्षण 49.5 परसेंट। बाकी 50.5 आरक्षण जनरल कैटेगरी के लिए रखा गया, जो कि एसटी, एसटी, ओबीसी के लिए भी खुला है। जनवरी 2019 में मोदी सरकार संविधान में 103वां संशोधन लेकर आई थी। इसके तहत आर्थिक रूप से पिछड़े सामान्य वर्ग के लोगों को नौकरी और शिक्षा में 10 फीसदी आरक्षण देने का प्रावधान किया गया। कानून आरक्षण की सीमा 50 फीसदी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अभी देश भर में एससी, एसटी और ओबीसी वर्ग को जो आरक्षण मिला है वह 50 फीसदी सीमा के ही भीतर है, लेकिन सामान्य वर्ग का 10 फीसदी कोटा इस 50 फीसदी सीमा के बाहर है।
2019 में केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में बताया था कि आर्थिक रूप से कमज़ोर 10 परसेंट आरक्षण देने का कानून उच्च शिक्षा और रोजगार के समान अवसर लेकर सामाजिक समानता को बढ़ावा देने के लिए लाया गया था। तो दोस्तों, ये तो थी आरक्षण के बारे में थोड़ी सी जानकारी। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। धन्यवाद। जय हिंद।